नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंग खना हुवियोपेथी क्लीनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है आज हम साथियों बात करेंगे कंसंट्रेशन के विशे में एकागरता के विशे में आज एक बड़ी समस्या हो गई है जर्टिक काम कुछ कर रहा है उससे उसका काया उपुट घटा रहा हैको कभी एक दोर कभी होता है इसे हमारे जीवन में तो नहीं आया लेकिन बहुत लोगों के जीवन में ऐसा आता है कि वो क्लास में बैठे हैं, कुछ लिख रहे हैं, लिखना चाह रहे हैं, लेकिन उनका ध्यान कहीं और चला गया, अपने क्लास में किसी और पर चला गया और ठीक से लिख नहीं पा रहे हैं बात को, तो यहां जो लैक आफ कंसेंटेशन हैं कि आप करना कुछ चाहा रह रहे हैं कर कुछ रहे हैं सोच कुछ रहे हैं तो यहां जो लैक ऑफ कंसंट्रेशन होता है यहां एक समस्या है आज हम बताएंगे साथियों आपको यह लैक ऑफ किन्सेंट्रेशन को खत्म करने की दस कारगर होमियोपेथिक दमाएं तो ये घट्ना बड़ों में भी हो सकती है कि सहाँ काम कहीं कर रहे हैं लिए अपने बॉस के बारे में और काम कर रहे हैं दूसरा सामने कंप्प्रूटर पर जाती है तो उस घरवरत को रोकने के लिए होमियोपैथी में बहुत कारगर दमाए हैं हम आपको बताते हैं 10 कारगर दमाए जो आपके जीवन के आउटपुट को बढ़ाएंगी आपकी धिमाग को विकार की बातों से हटा के अपने फोकस पे लाएंगी क्योंकि आजकल आउटपुट बहुत जरूरी है प्राइवेट सेक्टर के जॉब हैं बनिये की नोकरी है उसको आप 10 लाग कमा के देऊगे तो वह आपको एक लाग तंखा देगा ये फैक्ट है एक सत्य है आप उसको 10 गुना आउटपुट दोगे तो आप उसका कुछ हिस्सा आपको देगा तो और अगर जिस दिन आप वह आउटपुट नहीं दे पाए उस दिन आप उसके लिए रिटायर हो अगले दिन वह एक कागस थमा देगा आपको साब कल से ना आईएगा या आपका डिग्रीडेशन कर देगा आप आ रहते लाग रुपए आपने खर्चे परिवार के एक लाग रुपए से से शेटिल कर लिये सब लोन ले लिया और दुनिया भर की पॉलिसी जो आज कर दें इसके लिए कारगर होमियोपेथिक दवाएं दमाए साथियों क्योंकि लैक आप कंसेंटेशन का बहुत बड़ा विशाइज में एडी एसटी भी आता है बच्चों के लिए जो क्याइडर्स पाय जाता है तमाम बाते आती हैं तो अगर जादा समस्या हो तो डॉक्टर से एक बार संपर्क जरूर करें जलते हैं साथियों बताते हैं आपको होमियोपेथि में लैक आप कंसेंटेशन को दूर करने की यानि कंसेंटेशन एकागरता बढ़ाने की होमियोपेथि में तसकारगर दवाएं एक स्थिति आती है साथियों लैक आप कंसेंटेशन में कि व्यक्ति जो है उसका koncentration कम हो गया और वो forgetful हो गया अगर यहाँ एस्थिती साथियों हो lack of koncentration में तो उसकी होमयोपेफिती में बहुत कारगर दवा है और दवा कानाम है in어 cardium orienteil अप in로 북ón एक कार्डियं ओरिंटियर ौ्रिंट। तो एनकाडियम 200 बहुत अच्छी दवा है यहां आपको लाब दे देगी एक और बहुत कारकर बहुत इंपार्टेंट बात होती है इसमें एनकाडियम के मरीज की कि वहाँ एक्सेंट माइंडेड होता है उसका माइंड फोकस नहीं रहता है और anxious होता उसमें anxiety पाई जाती है तो अगर यह symptom आप में है कि आपको lack of concentration है और आपको anxiety है और forgetfulness है तो homeopathy में सबसे ची दवा आपको ठीक करने और आपके concentration को वापस अपने फोकस पे लाने के लिए एनकाडियम 200 है फिर साथियों एक स्थिति आती हों योपेथी में कि lack of concentration ऐसा है कि कुछ भी सोचने लग गए wild thoughts कि होस नहीं है क्या सोच रहे हैं कुछ भी सोच लिया जैसे कि साब अपना काम कर रहे हैं अचानक सोचने लगे हमें मोदी जी बन जाएंगे हम तो हम यह यह करेंगे पार्लेमेंट को इस रंग का पेंट करवाएंगे इस तरह के wild thoughts है मोदी जी तो कोई भी बन सकता है लेकिन सोच के नहीं बन सकता शायद उसके लिए जो तपस्या चाहिए हम लोग उसके के बिल्वों ना हो यह विवाद बात का विशह है तो इस तरह की जो वाइल थार्स आती हैं कि हम ट्रम बन जाए तो हम जो है क्या करेंगे कहा इंटम वं से किसको उड़ा देंगे इस तरह की जो वाइल थार्स आती है इसको ठीक करने की भी होग्यों पैथी में बहुत अच्छी दवा और दवा का नाम है इस्ट्रेमोनियम आप इस्ट्रेमोनियम दोसों पावर में दो दोबून दिन में तीन बार ले लें आपका जो वाइट थार्स है यह खतम होंगी और आप अपने कंसंट्रेशन को एक आगरता को एक चित में कर पाएंगे पिर साथिया कंडिशन आती है कि आपकी प्री मेच्योर एजिंग होने लगी आपका लैक ऑप कंसंट्रेशन हो रहा है और आप महसूस कर रहे हैं आपको पुरा सरीर ही जो है एज कर रहा है आपके बाल भी संपेद होने लगे आपका कंसंट्रेशन भी खतम हो गया आपका बीवीख होने लगी आपका इसकीन भी लटकने लगी जुड़ी आने लगी सब कुछ होने लगा तो अगर यह एस्टिती हो और आपके लैक ऑफ कंसंट्रेशन है तो इसको ठीक करने की बहुत कारगरदवास आती हो है एम्ब्राग्रेशिया आप एम्ब्राग्रेशिया था ने थोड़े यूथ की तरफ बढ़ेंगे फिर साथियों लैक ऑफ कंसंट्रेशन की स्थिती आती कि आपको पुराने दौर के अपनी बाते याद आ रही है आपके साथ ना इंसाफी होई होगी गलत हुआ होगा बुरा हुआ होगा या आपके हिसाब से बुरा हुआ होगा तो आप लैक ऑफ कंसंट्रेशन आप में है कागरता नहीं है अगर वह इस तिती है साथ हुए तो उसको ठीक करने के उम्योपएदी में बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है एसिडम नाइटिकम आप एसिडम नाइटिकम यानि नाइटिक एसिड की 200 पावर की तीन फ पा रहे हैं तो एसिडम नाइटिकम आपको ठीक करके आपको लाब पहुचा देगी फिर सातियों एक दवा आती है जब बच्चा जो है फिजिकली मेंटली दोनों वीख हो और उसका कंसंट्रेशन ना हो रहा हो अगर यह स्टिती है सातियों तो इसको ठीक करने की बच्ची में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है बराइटा कार्बोनिकम आप बराइटा कार्थटी दो दोन दिन में तीन बार बच्ची को दे सकते हैं वेन ही इस ड्वार फिजिकली और दिमागी तोर पे दोनों रूप में वहाँ कम विक्सित है और उसका लैक यहां देखे आप लाब पा सकते हैं फिर एक स्थिती आती ही सातियों की व्यक्ति कहता है हम अपने घर से दूर है और घर जाना चाहते घर पे निकलता है तो कंसेंटेशन बढ़ा अच्छा रहता है और घर के बाहर निकलता तो कंसेंटेशन बहुत खराब हो जाता है अगर विजेश्यों ने यही सोच के बनाया होगा हम लोगों से वो सो साल आगे की सोचते हैं तभी हम लोगों पर राज भी कर गए लेकिन आप हिंदुस्तान तरक्की कर रहा है इस बात भी दो राज शायद नहीं है तो अगर आप बाहर आपका कंसेंटेशन कम है और अपने घर आपकी कंसेंटेशन आपका अच्छा हो जाता है लेकिन आउटसाइड में आपका लैक ऑफ कंसेंटेशन है तो इसको ठीक करने की हमियोपैथी में बहुत कारगर दवा ब्राइनिया है आप ब्राइनिया थाटी दो दो बून दिन में तीन पार लेके स्वास्त लाप राप क कर सकते हैं फिर साथ निए कि इस्थिती कि आप बहुत डिपरेस हैं और आपके इसे इस्थिती को ठीक करने के हुमयवपैती बहुत कारगर दवा है और दवा का नम है एक थायो लंग थाटी-दो-दूबो न दिन मेरा लिए अगर आप अपने में डिप्रेशन मैसूस करते हैं और उससे आपको लाक आफ कंसंट्रेशन है आपका चित्र एकागर नहीं हो पार आपकी एकागरता में कमी है तो लाक आप कंसंट्रेशन के लिए उसस्तिती की दवा एक्थायुलम है एको 30-30 पावर में तो दो ही है मन में और उसके कारण आप लैक ओफ कंसेंटेशन ड्राइविंग पर नहीं कर पाते हैं उसकी भी उम्योंपरती है बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है ऑस्मियम आप थाटी दो दो बून दिन में तीन बार लेके वो जो ड्राइविंग की दिकत है अपने में उसक करके आप कमफर्टिबले ड्राइव कर सकते हैं तो ऑस्मियम बहुत अच्छी दवा है जब आपको ड्राइविंग के समय कंसेंटेशन ना होता हो लैक ओफ कंसेंटेशन ड्राइविंग फिर एक इस्तिति आती है कि आप कोई काम कर रहे हैं जैसा कि हमने कहा आप स्कूल में काम कर रहे हैं और आप की थौट इस्टेबिल नहीं है आप कुछ काम कर रहे हैं उस पर आपने सोचा और सोचने के बाद आपके फिर दिमाग कहीं और चला गया तो अगर यह इस्तिति है आपके कि आपकी थौट इस्टेबिल नहीं है तो इसको ठीक करने की हुमियोपैथी और दवा का नाम है इरीडियम मिटैलिकम, आप इरीडियम मिटैलिकम दो सव पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं, उस इस्थिति में ही जब आपकी थौट इस्टेबिल नहीं है, आप जो सोच रहे हैं वही निरूख पारा पहले कुछ सोचे, दो मिट में क करना सुरू करें कुछ और सोचने लग गए, तो इक्ठाविलम उसकी दवा है, यहाँ दवा आपको ठीक कर देगी और इस इस्थिति से निकाल देगी, फिर एक इस्थिति आती यह साथियों कि आपके दिमाग में आइडियास बहुत चलना है और कंसंट्रेशन नहीं हो रह लेकिन आपके नए-ने विचार आ रहे हैं, नए-ने तरह के विचार आ रहे हैं, आपके हज्जारों आइडियास आ रहे हैं एक मिनिट में और आप कंसंट्रेट किसी बात पे नहीं कर पा रहे हैं, और आपकी स्लीप भी इंप्रॉपर है, तो खुम्यों पथी में इसको समस आइडिया पर कामी ना कर पाएं, तो उस विचार में कॉफ्या आपकी मदद करेगी, आइडियास को कम और थोड़ा रहे हैं, और आप जो कर रहे हैं, उस पे कंसंट्रेट करेंगे, क्योंकि लाव आपको वही चीज़ देने वाली है उस पर जो आप कर रहे हैं, तो उसको आप इमानदारी और तलीमता से करें इसके लिए दवा कॉफिया है फिर एक इस्थिति आती है कि आप सिरही भूल गए कि कहां से आपने थॉट प्रोसेस आपका इतना खराब हो गया है कि आप वो थ्रेड सिरही भूल गए कि कहां से हमें बात को पकड़ना है क्या कर रहे थे वापस सोचने कुछिस करते हैं तो उस बात तक पहुंची नहीं पाते हैं अगर यहाँ भावना यहाँ इस्थिति आप में हूँ तो इसको ठीक करने के होंगे बहुत कारगर दवा है मेडोरिनम आप मेडोरिनम 200 पावर की दो दोबून दिन में तीन बार ले लें आप कंसेंट्रेशन खराब हो गया बात को भूलने लगे अगर यहाँ इस्थिति आप में हो रही कि आप थोट को भूलने लगते हैं तो उसको ठीक करने के होंगे उपैथी में दभाया लाइको पोडियम आप लाइको पोडियम क्लेवेटम 30 पावर में दो दोबून दिन में त रहता बाहरवारों के साथ पोलाइट रहता है अगर यहाँ कंडिशन है तो आप लाइको पोडियम है अप यहाँ दवाले के लैक ऑफ कंसेंट्रेशन को खतम कर सकते हैं एक इस्थिति आती है साथियों कि आप दिमाग में एक मिनिट में हजारों बाते सोच रहे हैं और दवा है कैजियो पिटम आप कैजियो पिटम थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं आप देखेंगे कि जो हजारों बाते एक बार में आपके दिमाग में डौरती हैं जिससे कि आप कंसेंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं यहाँ ठीक हो गया और आपक दो चला लेकिन अपने फोकस पे चला तो कैजियो पेटम बहुत अच्छी दवा है लैक ऑफ कंसेंट्रेशन की कि जब हजारों विचार आपके दिमाग में चल रहे हैं फिर एक इस्तिती आती साथियों कि मरीज एकाग्र नहीं है और उसे अपने पे कंट्रोल भी नहीं है अगर यह एस्तिती हो कि उसको अपने पे नियंत्रण कम हो और उसका कंसेंट्रेशन भी कम हो उसकी कोई बिचार का अगला क्या कोई भरोसानी क्या करेगा अगर वो एस्तिती हो तो उसको ठीक करने की होमियोपैथी में दवा ओपियम है आप ओपियम 30 हो तो बून दिन में आप देखेंगे कि आपका अपने भाबनाव पर कंट्रोल अपने मन पर कंट्रोल अपने दिमाग कर अपने शरीर पे अपने पर कंट्रोल बहुत बढ़ गया और आप में एकांगरता आ गई लेक औफफ कंसेंट्रेशन की बहुत अच्छी दवा साथियों भी है इसको भी यहां साथ स्थी आते हैं पर दोनों में कम अंतर है लेकन अंतर हैं लैक आप कंसेंटरेशन में किसा पार रहें। इस वात पे नहीं है जहां पर होना चाहिए यह बच्छा है पड़ाई नहीं करना चाहता तो अगर यहां है स्थीद्या साथियों तो इसको ठीक करने की और विक्स करने की अटेंशन बहुत अच्छी तभा होँ में उप्रती में, इथूजा साइने पियम इथूजा 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार आप दे सकते हैं अपने बच्चे को या परिवार में किसी को भी अटेंशन को फिक्स करने की दिक्कत हो इथूजा भूत लाब देकर मरीश को ठीक कर देगी फिर एक स्थिती आती है सात्यों कि बच्चा पढ़ाई पे कंसंटेट ने कर पारा वा औरों के साथ रहना चाहता है अगर यहां स्थिती है तो इसकी भी होंगे परिथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है स्को ठेलम आप इसको टेलंग 30 दो दो गून दिन में टीन पार दे दें आप देखेंगे कि बच्चा पढ़ाई पर कंसंटेट करने लगा और उन पर कंसंटेशन उसका कम हो गया तो इसको टेलंग 30 भी बहुत अच्छी दवाया अगर आपके बच्चे का lack of concentration है पढ़ाई के प्रती पढ़ाई के प्रती उसकी कागरता नहीं है फिर एक इस्तिती आती है साथियों की मरीद बहुत बीक है और weakness के कारण उसका lack of concentration है वो कमजोर बहुत है और वो concentrate नहीं कर पा रहा अगर यहाँ इस्तिती साथियों है तो उसको ठीक करने के उसके concentration को पुरा एकारगता को पुरा इसापित करने के हुमपएतियों बहुत कारगर दवा है सलीसिया सलीसिया 32 दुबून दिन में तीन बार आप उस condition में ले सकते हैं जब आपके lack of concentration है आपके शरीव में weakness है आपको सरती बहुत जादा लगती है गर्मी में गर्मी बहुत जादा लगती है आपकी हतेली या तल्वों से पसीना बहुत आता है इन सारी स्थितियों में करगर दवा की सलीसिया है इसको लेके आप लाप लाप कर सकते हैं फिर सातियों स्थिति आते ही कि मरीज में इती वीकनेस आ गई बहुत अधिक कमजोरी आ गई और उससे वो concentrate नहीं कर पा रहा है अगर यहां स्थिति सातियों है कि मरीज में बहुत जादा वीकनेस आ गई उसको कोई chronic disorder है जिसे उसको वीकनेस आ गई और वह concentrate नहीं कर पा रहा है तो उससे स्थिति में concentration और उसकी वो समस्य है जैसे कि हम एक example दे रिनल फेलियोर को ठीक करने की होमियोपेथी में बहुत कारगर दबाया टेरी बिन्थ आप टेरी बिन्थी ना थर्टी दो दूबून दिन में तीन बार देते है आप देखेंगे कि मरीश का concentration बढ़ गया उसकी जो debility वाली शरीर की हालत है वहाँ भी ठीक हो गई और उसको स्वास्तलाब होने लगा ये सातियों को दमायती होमियोपेथी में lack of concentration को दूर करने की यानि कि आपकी ये कागरता जो आप कर रहे हैं उसमें काम को बढ़ाने की सातियों जैसा हमने बताया था कि ये जो concentration है ये बहुत बड़ी mental condition है जिसे बहुत से disease cover होते हैं तो बिना किसी डॉक्टर से पूछे दवा नहीं लें पता नहीं वो किस form का आपका lack of concentration हो अगर आपके मन में कोई query हो सातियों तो आप YouTube notification पैंडल में या फिर हमारे WhatsApp नमबर 94157863809157863 पर अपने query को WhatsApp करके हमसे आप ज्यानकारी ले सकते हैं हमसे आप अपने सवाल का जवाब मांग सकते हैं आपको साथ योगर यहां प्यास खुबसूरत लगा हो प्यारा लगा हो बातें काम की लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा अपने चैनल को सब सब्सक्राइब कर दिएगा अगर आपने ना कर रहा हो तो उसको आप सब्सक्राइब कर दीजेगा यह मेरी रिक्वेस्ट है आपसे रिक्वेस्ट भी क्या लेकिन हां एक आप कर देंगे तो अच्छा रहेगा और डॉक्टर में कहीं ना कहीं हो आ जाती है शायद इसी हमाई चैनल को सबसे नए वीडियो आप आते रहेगा और मैं बता हूँ इंगो भी नहीं है साथियों अज दशेरे का दिन हम यह वीडियो बना रहे हैं एक अपने वक्त को परिवार को छोड़ कर यहां पर बैठें समाज के लिए काम कर रहे हैं ठीक है हमारे भी इससे इस वीडियो को शियर करें चैनल को सब्सक्राइब करें बाराल आप हमारे साथ इतनी देर रहे हमारी बातों को सुना समझा वक्त दिया उन पर एक आगरता से कंसंट्रेट करा इसके लिए आपका धन्यवाद कर दो शुन कर दो शुन पर झाल कर दो शुन पर दोगिए जग दो शुन कर दो शुना से कंस्टेश इस दो प्यूने कर दो चास्टेश कर दो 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 कर